भारत में संविधान 26 जनवरी 1950 में लागू हुआ था, जिसके बाद से अभी तक कई बार इसमें संशोधन किए जा चुके हैं। अक्टूबर 2021 तक भारत के संविधान में 105 बार अमेंडमेंट संशोधन किए जा चुके हैं। हमारे देश के संविधान में किसी भी तरह के संशोधन के लिए लोकसभा और राज्यसभा में दो तिहाई सदस्य की सहमति के बाद ही संशोधन किया जा सकता है। भारत का संविधान दुनिया का सबसे बड़ा लिखित संविधान है और इसके साथ ही भारत का संविधान दुनिया का सबसे ज्यादा बार संशोधन किया जाने वाला संविधान भी है। हमारे देश के संविधान में राज्य सरकार, केंद्र सरकार और लोकल बॉडीज के काम करने के तरीके साथ ही तीनों के बीच ताकत का बंटवारा विस्तार से किया गया है। भारतीय संविधान में संशोधन से जुड़े टॉपिक अक्सर कई प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए बहुत महत्वपूर्ण होता है। संविधान संशोधन सूची। प्रथम संशोधन उन्नीस सौ इक्यावन यह संविधान का प्रथम संशोधन था। इसमें नवीन अनुच्छेद अर्थात 31 क और 31 ख को संविधान में अंतः स्थापित किया गया है। इसके द्वारा संविधान में एक नवीन अर्थात नौवीं अनुसूची जोड़ी गई। दूसरा संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बावन संविधान का दूसरा संशोधन उन्नीस सौ बावन इस संशोधन के द्वारा संविधान के अनुच्छेद इक्यासी में संशोधन किया गया। यह संशोधन विधेयक संसद में राज्यों के प्रतिनिधित्व में परिवर्तन से संबंधित था। आठ इस विधेयक के अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ की अपेक्षाओं के अनुरूप भाग क और भाग ख में निर्दिष्ट राज्यों में से आधे राज्यों के विधान मंडल का समर्थन प्राप्त किया गया है। तीसरा संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ चौवन इस संशोधन द्वारा संविधान को सातवीं अनुसूची की सूची तीन अर्थात समवर्ती सूची की प्रविष्ट तैंतीस में संशोधन किया गया। चूँकि यह संशोधन अधिनियम केंद्र राज्य विधायी संबंधों को शासित करने वाली सातवीं अनुसूची की एक सूची में संशोधन के लिए था, आठ इस अधिनियम के संबंध में भी अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ की अपेक्षाओं के अनुरूप भाग क और भाग ख में निर्दिष्ट राज्यों में से आधे से अधिक राज्यों के विधानमंडलों का समर्थन प्राप्त किया गया। चौथा संशोधन अधिनियम 1955 इस संशोधन अधिनियम के द्वारा संविधान के अनुच्छेद 31 ए 31 क और 305 तथा संविधान की नौवीं अनुसूची में संशोधन किया गया।
सातवां संविधान संशोधन 1956 यह संविधान संशोधन राज्य पुनर्गठन आयोग की सिफारिशों को लागू करने और परिणामिक परिवर्तनों को शामिल करने के उद्देश्य से किया गया था। मोटे तौर पर तत्कालीन राज्यों और राज्य क्षेत्रों का राज्यों एवं केंद्र शासित प्रदेशों के रूप में वर्गीकरण किया गया। इस संशोधन में लोकसभा का गठन प्रत्येक जनगणना के पश्चात पुनः समायोजन, नए उच्च न्यायालयों की स्थापना और उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों आदि के बारे में उपबंधों की व्यवस्था की गई है। भारतीय संविधान के निर्माण के बारे में अधिक जानने के लिए नौवां संशोधन अधिनियम 1960 भारत और पाकिस्तान के मध्य हुए समझौते के क्रियान्वयन हेतु असोम, पंजाब, बंगाल और त्रिपुरा के संघ राज्य क्षेत्र से पाकिस्तान को कुछ राज्य क्षेत्र प्रदान करने के लिए इस अधिनियम द्वारा प्रथम अनुसूची में संशोधन किया गया। यह संशोधन इसलिए आवश्यक हुआ कि बेरुवाड़ी क्षेत्र में हस्तांतरण के मामले में उच्चतम न्यायालय ने यह निर्णय दिया था कि किसी राज्य क्षेत्र में हस्तांतरण के मामले में उच्चतम न्यायालय ने यह निर्णय दिया गया था कि किसी राज्य क्षेत्र को किसी दूसरे देश में देने के करार अनुच्छेद तीन द्वारा बनाई गई किसी विधि द्वारा क्रियान्वित नहीं किया जा सकता, अपितु इसे संविधान में संशोधन करके ही क्रियान्वित किया जा सकता है। दसवां संविधान संशोधन 1960 इस संविधान संशोधन के अंतर्गत भूतपूर्व पुर्तगाली अंतःक्षत्रों दादर एवं नगर हवेली को भारत में शामिल कर उन्हें केंद्र शासित प्रदेश का दर्जा दे दिया गया। ग्यारहवां संविधान संशोधन 1961 इस संविधान संशोधन के अंतर्गत उपराष्ट्रपति के निर्वाचन की विधि मान्यता को प्रश्नगत करने के अधिकार को संकुचित बना दिया गया। बारहवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ बासठ इसके अंतर्गत संविधान की प्रथम अनुसूची में संशोधन कर गोवा, दमन और दीव को भारत में केंद्र शासित प्रदेश के रूप में शामिल कर लिया गया। तेरहवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ बासठ इस संविधान संशोधन के द्वारा एक नवीन अधिनियम अर्थात तीन सौ इकहत्तर का संविधान में स्थापित किया गया। इसके द्वारा नागालैंड के संबंध में विशेष प्रावधान अपनाकर उसे एक राज्य का दर्जा दे दिया गया। चौदहवां संविधान संशोधन उन्नीस इस संविधान संशोधन के द्वारा केंद्र शासित प्रदेश के रूप में पुदुचेरी को भारत में शामिल किया गया तथा संघ राज्य क्षेत्रों का लोकसभा में प्रतिनिधित्व 20 से बढ़ाकर 25 कर दिया गया। पंद्रहवां संविधान संशोधन उन्नीस इस संशोधन अंतर्गत उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की सेवामुक्ति की आयु 60 वर्ष से बढ़ाकर बासठ वर्ष कर दिया गया।
सोलहवां संविधान संशोधन उन्नीस इस अधिनियम द्वारा अनुच्छेद 19 में संशोधन करके संसद को यह शक्ति दी गई कि वह देश की संप्रभुता और अखंडता के हित में प्रश्नगत करने वाली अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता पर विधि द्वारा प्रतिबंध लगाए। अठारहवां संविधान संशोधन 1966 इस अधिनियम द्वारा भाषा के आधार पर पंजाब का विभाजन करके पंजाब का विभाजन करके पंजाब और हरियाणा नमक दो पृथक राज्य बनाने का उपबंध किया गया। उन्नीसवां संविधान संशोधन 1966 इसके अंतर्गत चुनाव आयोग के अधिकारों में परिवर्तन किया गया तथा उच्च न्यायालयों को चुनाव याचिकाएँ सुनने का अधिकार दिया गया। बीसवां संविधान संशोधन 1966 इस अधिनियम द्वारा अनुच्छेद 233 का संविधान में स्थापित करके जिला न्यायाधीशों की नियुक्ति विधिमान्य घोषित किया गया। इक्कीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ सड़सठ इस संविधान संशोधन के द्वारा सिंधी भाषा को संविधान की आठवीं अनुसूची के अंतर्गत पंद्रहवीं भाषा के रूप में शामिल किया गया। बाईसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ उनहत्तर इसके द्वारा असम राज्य को छठी अनुसूची के भाग दो क में विनिर्दिष्ट कुछ क्षेत्र को मिलाकर एक अलग नया राज्य मेघालय बनाया गया। चौबीसवां संविधान संशोधन 1971 इस संशोधन के अंतर्गत संसद की इस शक्ति को स्पष्ट किया गया कि वह संशोधन के किसी भी भाग को जिसमें भाग तीन के अंतर्गत आने वाले मूल अधिकार भी हैं, संशोधन कर सकती है। साथ ही यह भी निर्धारित किया गया कि संशोधन संबंधी विधेयक जब दोनों सदनों से पारित होकर राष्ट्रपति के समक्ष जाएगा तो इस पर राष्ट्रपति द्वारा संपत्ति दिया जाना बाध्यकारी होगा। छब्बीसवां संविधान संशोधन 1971 इसके अंतर्गत भूतपूर्व देशी राज्यों के शासकों की मान्यता को समाप्त करके उनकी पेंशन भी समाप्त कर दी गई है। उनतीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ बहत्तर इस अधिनियम द्वारा केरल राज्य के भूमि सुधार से संबंधित दो विधायकों की नौवीं अनुसूची में रखा गया। इकतीसवां संविधान संशोधन 1973 इस अधिनियम के द्वारा अनुच्छेद इक्यासी ए तीन सौ तीस और 332 में संशोधन किया गया और लोकसभा में निर्वाचित सदस्य की संख्या 525 से बढ़ाकर 545 कर दी गई। बत्तीसवां संविधान संशोधन 1974 संसद एवं विधान पालिकाओं के सदस्य द्वारा दबाव में या जबरदस्ती किए जाने पर इस्तीफा देना अवैध घोषित किया गया एवं अध्यक्ष को यह अधिकार है कि वह सिर्फ स्वेच्छा से दिए गए एवं उचित त्यागपत्र को ही स्वीकार करे।
तैंतीसवां संविधान संशोधन 1974 इस संशोधन के अंतर्गत संसद के सदस्यों और राज्य विधानमंडलों द्वारा बनाए गए 20 और काश्तकारी व भूमि सुधार कानूनों को नवम अनुसूची में शामिल किया गया। चौंतीसवां संविधान संशोधन 1974 इसके अंतर्गत विभिन्न राज्यों द्वारा पारित 20 भू सुधार अधिनियम को नौवीं अनुसूची में प्रवेश देते हुए उन्हें न्यायालय द्वारा संवैधानिक वैधता के परीक्षण से मुक्त कर दिया गया। पैंतीसवां संविधान संशोधन 1974 इस संविधान संशोधन के तहत सिक्किम का संक्षिप्त राज्य का दर्जा समाप्त कर उससे संबद्ध राज्य के रूप में भारत में प्रवेश दिया गया। छत्तीसवां संविधान संशोधन 1975 इस संविधान संशोधन के अंतर्गत सिक्किम को भारत का बाईसवां राज्य बनाया गया। सैंतीसवां संविधान संशोधन 1975 इस संविधान संशोधन के अंतर्गत आपात स्थिति की घोषणा और राष्ट्रपति, राज्यपाल और केंद्र शासित प्रदेशों के प्रशासनिक प्रधानों द्वारा अध्यादेश जारी किए जाने को अविवादित बनाते हुए न्यायिक पुनर्विचार से उन्हें मुक्त रखा गया। उनतालीसवां संविधान संशोधन 1975 इसके संविधान संशोधन द्वारा राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री और लोकसभा अध्यक्ष के निर्वाचन संबंधी विवादों के न्यायिक परीक्षण से मुक्त कर दिया गया। चालीसवां संविधान संशोधन 1976 इस अधिनियम के अंतर्गत यह व्यवस्था की गई कि भारत के राज्य क्षेत्र सागर खंड अथवा महाद्वीपीय मग्न तट भूमि अथवा अनन्य आर्थिक संघ समुद्र के नीचे की समस्त भूमि खनिज आदि निहित होंगे। संसद को यह अधिकार होगा कि वह राज्य क्षेत्रीय सागर खंड या महाद्वीपीय मग्न तट आदि भूमि को निश्चित या नियत करे। इकतालीसवां संविधान संशोधन 1976 इस अधिनियम द्वारा संविधान के अनुच्छेद 316 का संशोधन करके संयुक्त आयोग या राज्य लोक सेवा आयोग के सदस्यों की सेवानिवृत्ति की आयु बढ़ाकर बासठ वर्ष कर दी गई। चवालीसवां संविधान संशोधन 1978 इसके तहत राष्ट्रीय आपात स्थिति लागू करने के लिए आंतरिक अशांति के स्थान पर सैन्य विद्रोह का आधार रखा गया और आपात स्थिति संबंधी अन्य प्रावधानों में परिवर्तन लाया गया, जिससे उनका दुरुपयोग न हो। इसके द्वारा संपत्ति के अधिकार को मौलिक अधिकारों के भाग से हटाकर विधिक, कानूनी अधिकारों की श्रेणी में रख दिया गया। लोकसभा तथा राज्य विधानसभाओं की अवधि छह वर्ष से घटाकर पाँच वर्ष कर दी गई। उच्चतम न्यायालय को राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति के निर्वाचन संबंधी विवाद को हल करने की अधिकारिता प्रदान की गई।
पैंतालीसवां संविधान संशोधन 1980 इस अधिनियम द्वारा अनुच्छेद 334 में उपबंधित आरक्षणों की अवधि को 30 वर्ष से बढ़ाकर 40 वर्ष कर दिया गया। इस अधिनियम पर भी आधे से अधिक राज्य विधानमंडलों का अनुमोदन प्राप्त किया गया। बावनवां संविधान संशोधन 1985 इसके द्वारा राजनीतिक दल बदल पर अंकुश लगाने का लक्ष्य रखा गया। इसके अंतर्गत संसद या विधानमंडलों के उन सदस्यों को अयोग्य घोषित कर दिया जाएगा जो उस दल को छोड़ते हैं जिसके चुनाव चिन्ह पर उन्होंने चुनाव लड़ा था। लेकिन यदि किसी दल की संसदीय पार्टी की एक तिहाई सदस्य अलग दल बनाना चाहते हैं तो उन पर अयोग्यता लागू नहीं होगी। दल बदल विरोधी इन प्रावधानों की संविधान की दसवीं अनुसूची के अंतर्गत रखा गया। पचपनवां संविधान संशोधन 1986 इस अधिनियम द्वारा संविधान के अनुच्छेद 371 ज को अंतःस्थापित करके अरुणाचल प्रदेश को राज्य बनाया गया। छप्पनवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ सत्तासी इसके अंतर्गत संविधान के अनुच्छेद 371 झ अंतःस्थापित किया गया। इसके द्वारा गोवा को एक राज्य का दर्जा दिया गया और दमन और दीव को केंद्र शासित प्रदेश के रूप में ही रहने दिया गया। सत्तावनवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ सत्तासी इसके अंतर्गत अनुसूचित जनजाति के आरक्षण के संबंध में मिजोरम, मेघालय, अरुणाचल प्रदेश और नागालैंड की विधानसभा सीटों का परिसीमन इस शताब्दी के अंत तक के लिए किया गया। अट्ठावनवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ सत्तासी इसके द्वारा संविधान में अनुच्छेद तीन सौ चौरानवे का अंतःस्थापित किया गया। इसके अलावा संविधान का हिंदी संस्करण प्रकाशित करने के लिए अधिकृत किया गया। साठवां संविधान संशोधन 1988 इसके अंतर्गत व्यवसाय कर की सीमा 250 रुपये से बढ़ाकर 2500 रुपये प्रति व्यक्ति प्रति वर्ष कर दी गई। इकसठवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ नवासी इसके संशोधन अधिनियम द्वारा संविधान के अनुच्छेद 376 में संशोधन करके मतदान के लिए आयु सीमा 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष लाने का प्रस्ताव था। पैंसठवां संविधान संशोधन 1990 इसके द्वारा अनुच्छेद 338 में संशोधन करके अनुसूचित जाति और जनजाति आयोग के गठन की व्यवस्था की गई है।
उनहत्तरवां संविधान संशोधन 1990 इसके तहत अनुच्छेद चौवन और तीन सौ अड़सठ का संशोधन करके दिल्ली को राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र बनाया गया एवं दिल्ली संघ राज्य क्षेत्र के लिए विधानसभा और मंत्रिपरिषद का उपबंध किया गया। सत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ बासठ इसके तहत और पुडुचेरी संघ राज्य क्षेत्रों की विधानसभाओं के सदस्यों को राष्ट्रपति के लिए निर्वाचक मंडल में सम्मिलित किया गया। इकहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे इस संविधान संशोधन में आठवीं अनुसूची में कोंकणी, नेपाली और मणिपुरी भाषा को सम्मिलित किया गया। तिहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे इसके अंतर्गत संविधान में ग्यारहवीं अनुसूची जोड़ी गई। इसके पंचायती राज संबंधी प्रावधानों को सम्मिलित किया गया। इस संशोधन के द्वारा संविधान में भाग नौ जोड़ा गया। इसमें अनुच्छेद 243 और अनुच्छेद 243 कसे 243 न तक अनुच्छेद हैं। चौहत्तरवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ तिरानवे इस संशोधन के अंतर्गत संविधान में बारहवीं अनुसूची शामिल की गई, जिसमें नगर पालिका, नगर निगम और नगर परिषदों से संबंधित प्रावधान किए गए हैं। इस संशोधन के द्वारा संविधान में भाग नौ का जोड़ा गया। इसमें अनुच्छेद 243 से अनुच्छेद 243 यद तक के अनुच्छेद हैं। छिहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ चौरानवे इस संशोधन अधिनियम द्वारा संविधान की नौवीं अनुसूची में संशोधन किया गया और तमिलनाडु सरकार द्वारा पारित पिछड़े वर्गों के लिए सरकारी नौकरियों में उनहत्तर परसेंट आरक्षण का उपबंध करने वाली अधिनियम को नौवीं अनुसूची में शामिल कर दिया गया है। सतहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ पंचानवे सरकारी सेवाओं में प्रोन्नतियों में अनुसूचित जातियों व अनुसूचित जनजातियों का कोटा सुरक्षित किया गया। अठहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ पंचानवे संविधान का अनुच्छेद इकतीसवीं नौवीं अनुसूची में शामिल उन कानूनों को इस आधार पर चुनौती देने से संवैधानिक छूट प्रदान करता है कि इससे संविधान के खंड तीन में सुरक्षित मौलिक अधिकारों का उल्लंघन होता है। इस अनुसूची में विभिन्न राज्यों की सरकारें और केंद्रीय सरकार द्वारा बनाए गए कानूनों की सूची है। उनासीवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ निन्यानवे इस संशोधन के अंतर्गत अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजातियों के लिए आरक्षण की अवधि 25 जनवरी 2010 तक के लिए बढ़ा दी गई है।
इसके माध्यम से व्यवस्था की गई कि अब राज्यों को प्रत्यक्ष केंद्रीय करों से प्राप्त कुल धनराशि का 29 परसेंट हिस्सा मिलेगा। अस्सीवां संविधान संशोधन 2000 केंद्रीय करों की निबल प्राप्तियों का 26 परसेंट भाग राज्यों को हस्तांतरित किए जाने का प्रावधान। इक्यासीवां संविधान संशोधन 2000 इस संशोधन के द्वारा अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति तथा अन्य पिछड़ा वर्गों के लिए सरकारी नौकरियों में आरक्षण की 50 परसेंट की सीमा जो उच्चतम न्यायालय द्वारा निर्धारित की गई थी को समाप्त कर दिया गया। इस प्रकार अब एक वर्ष में न भरी जाने वाली बकाया रिक्तियों को एक पृथक वर्ग माना जाएगा और अगले वर्ष में भरा जाएगा, भले ही उसकी सीमा 50 परसेंट से अधिक हो। इसके लिए अनुच्छेद 16 खंड चार क के बाद एक नया खाद चार ख जोड़ा गया। बयासीवां संविधान संशोधन 2000 इस संशोधन के द्वारा राज्यों को सरकारी नौकरियों में आरक्षित रिक्त स्थानों की भर्ती हेतु प्रोन्नति के मामलों में अनुसूचित जातियों और अनुसूचित जनजातियों के अभ्यर्थियों के लिए न्यूनतम प्राप्तांकों में छूट प्रदान करने की अनुमति प्रदान की गई है। इससे पूर्व उच्चतम न्यायालय के एक निर्णय के परिणामस्वरूप उन्नीस सौ सत्तानवे में इस छूट को वापस ले लिया गया था। तिरासीवां संविधान संशोधन 2000 इस संशोधन द्वारा पंचायती राज संस्थाओं में अनुसूचित जाति के लिए आरक्षण का प्रावधान न करने की छूट प्रदान की गई है। अरुणाचल प्रदेश में कोई भी अनुसूचित जाति न होने के कारण उसे यह छूट प्रदान की गई है। चौरासीवां संविधान संशोधन 2001 इसके द्वारा लोकसभा और विधानसभाओं की सीटों की संख्या में वर्ष 2026 तक कोई परिवर्तन न करने का प्रावधान किया गया है। पचासीवां संविधान संशोधन 2001 इस संविधान संशोधन के अंतर्गत सरकारी सेवाओं में अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति के अभ्यर्थियों के लिए पदोन्नति में आरक्षण की व्यवस्था की गई है। छियासीवां संविधान संशोधन 2002 इस संशोधन अधिनियम द्वारा देश के 6 से 14 वर्ष तक के बच्चों के लिए अनिवार्य और निशुल्क शिक्षा को मौलिक अधिकार के रूप में मान्यता देने संबंधी प्रावधान किया गया है। इसे अनुच्छेद 21 क के अंतर्गत संविधान में जोड़ा गया है। इस अधिनियम द्वारा संविधान के अनुच्छेद 45 और अनुच्छेद इक्यावन क में संशोधन किए जाने का प्रावधान है।
सत्तासीवां संविधान संशोधन 2003 इसके परिसीमन में जनसंख्या का आधार एक नौ नौ एक की जनगणना के स्थान पर 2001 तक कर दी गई। अट्ठासीवां संविधान संशोधन 2003 इसमें सेवाओं पर कर का प्रावधान किया गया। नवासीवां संविधान संशोधन 2003 इस संविधान संशोधन के अंतर्गत अनुसूचित जनजाति के लिए पृथक राष्ट्रीय आयोग की स्थापना की व्यवस्था की गई। नब्बेवां संविधान संशोधन 2003 इस संशोधन के अंतर्गत असम विधानसभा में अनुसूचित जनजातियों और गैर अनुसूचित जनजातियों का प्रतिनिधित्व बरकरार रखते हुए बोडोलैंड टेरिटोरियल काउंसिल क्षेत्र गैर जनजाति के लोगों के अधिकारों की सुरक्षा का प्रावधान है। इक्यानवेवां संविधान संशोधन 2003 इसके तहत दलबदल व्यवस्था में संशोधन केवल संपूर्ण दल के विलय को मान्यता केंद्र तथा राज्य में मंत्री परिषद के सदस्य संख्या क्रमशः लोकसभा एवं विधानसभा की सदस्य संख्या का 15 परसेंट होगा। बानवेवां संविधान संशोधन 2003 इस संविधान संशोधन में संविधान की आठवीं अनुसूची में डोगरी, बोडो, संथाली, मैथिली भाषाओं का समावेश। तिरानवेवां संविधान संशोधन 2006 इसमें शिक्षा संस्थानों में अनुसूचित जाति बटा जनजाति और अन्य पिछड़े वर्गों के नागरिकों के दाखिले के लिए सीटों के आरक्षण की व्यवस्था की गई और संविधान के अनुच्छेद 15 की धारा चार के प्रावधानों के तहत की गई। चौरानवेवां संविधान संशोधन 2006 इस संशोधन के द्वारा बिहार राज्य को एक जनजाति कल्याण मंत्री नियुक्त करने के उत्तरदायित्व से मुक्त कर दिया गया और इस प्रावधान को झारखंड एवं छत्तीसगढ़ राज्यों में लागू करने की व्यवस्था की गई। साथ ही मध्य प्रदेश और ओडिशा राज्य में यह प्रावधान पहले से ही लागू है। पंचानवेवां संविधान संशोधन 2009 इस संशोधन के द्वारा अनुच्छेद 334 में संशोधन कर लोकसभा में अनुसूचित जातियों और अनुसूचित जनजातियों के आरक्षण तथा आंग्ल भारतीयों को मनोनीत करने संबंधी प्रावधान को 2020 तक के लिए बढ़ा दिया गया है। छियानवेवां संविधान संशोधन 2011 इसमें संविधान की आठवीं अनुसूची में उड़िया के स्थान पर ओडिया लिखा गया। सत्तानवेवां संविधान संशोधन 2011 इस संशोधन के द्वारा सहकारी समितियों को एक संवैधानिक स्थान तथा संरक्षण प्रदान किया गया। इस संशोधन द्वारा संविधान में निम्न तीन बदलाव किए गए। ए। सहकारी समिति बनाने का अधिकार एक मौलिक अधिकार बन गया, अनुच्छेद 19 एक सी। बी। सहकारी समितियां नाम से एक नया भाग संविधान में जोड़ा गया। अनुच्छेद 243 जेड एच से 223 जेड टी।
सी। राज्य की नीति में सहकारी समितियों को बढ़ावा देने का एक नया नीति निदेशक सिद्धांत का समावेश, अनुच्छेद 43 ख। अट्ठानवेवां संविधान संशोधन अधिनियम 2012 इस संविधान संशोधन में अनुच्छेद 371 जे शामिल किया गया। इसका उद्देश्य कर्नाटक के राज्यपाल को हैदराबाद, कर्नाटक क्षेत्र के विकास हेतु कदम उठाने के लिए सशक्त करना था। 101 संविधान संशोधन 2016 बिल बिल का प्रावधान, जीएसटी बिल प्रावधान। 102 संविधान संशोधन 2018 ओबीसी आयोग को मिला संविधान का ढांचा। 103 संविधान संशोधन 2019 ईडब्ल्यूएस सेक्शन के लिए 10 परसेंट का आरक्षण, ईडब्ल्यूएस सेक्शन में 10 परसेंट का आरक्षण। 104 संविधान संशोधन 2019 अनुसूचित जाति बटा अनुसूचित जनजाति का समय 10 साल के लिए एससी एसटी आरक्षण में वृद्धि। 108वां संविधान संशोधन 2021 महिलाओं के लिए लोकसभा व विधानसभा में 33 परसेंट आरक्षण। 109वां संविधान संशोधन पंचायती राज्य में महिला आरक्षण 33 परसेंट से 50 परसेंट। एक सौ दसवां संविधान संशोधन स्थानीय निकाय में महिला आरक्षण 33 परसेंट से 50 परसेंट। एक सौ चौदहवां संविधान संशोधन उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की आयु बासठ वर्ष से पैंसठ वर्ष। एक सौ पंद्रहवां संविधान संशोधन जीएसटी वस्तु एवं सेवा कर। एक सौ सत्रहवां संविधान संशोधन एससी व सेंट को सरकारी सेवाओं में पदोन्नति आरक्षण।